Hello friends, good afternoon. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सबको सॉरी बोलना चाहती हूँ क्योंकि मेरी रोज़ जो है आजकल वीडियो नहीं आ पा रही है और उसका एक रीज़न है क्योंकि जब से ये मौसम चेंज हो रहा है और यहाँ दिल्ली में बहुत ज़्यादा जो है पोल्यूशन हो गया है और पोल्यूशन की वजह से जो है यहाँ पे छुट्टियाँ भी हो गई हैं स्कूल की बच्चों की, तो उसकी वजह से ना मेरा एलर्जी हो गया है पोल्यूशन की वजह से। और वैसे भी मौसम चेंज होता था तो मेरे को हो जाता है। और जिस दिन मैं सर भी धोती हूँ ना उस दिन भी मुझे ऐसे छींक छींक जैसा लगता है और भी बहुत लोगों को होता है, मैंने सुना है बहुत लोगों से। तो आप लोगों में से किस किस को ऐसे होता है कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, बस इतनी ही रिक्वेस्ट है कि जो नए व्यूअर आ रहे हैं मेरे चैनल पे और मेरे वीडियो को देखते हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरी एक वीडियो जो है 50,000 तक भी चली है, व्यूज़ आए हैं उसमें कम से कम 2-3 दिन के अंदर, पर सब्सक्राइब किसी ने भी नहीं करा है। और मेरी दो ही वीडियो में ये समझ लीजिए कि मेरा वॉच टाइम जो है पूरा होने वाला ही है बस, और सब्सक्राइबर मेरे अभी तक हुए नहीं है पूरे। तो बस मेरी हर वीडियो में यही रिक्वेस्ट है आपसे कि जो भी मेरी वीडियो को देखता है सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
तो आज की वीडियो में देखिए मैं इस कबाड़ से बनाने वाली हूँ। तो आप लोग भी सोच रहे होंगे कि इससे क्या बनने वाला है। तो फ्रेंड्स, इससे बहुत ही बढ़िया चीज़ जो है आज मैं बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए मेरे पास ये छोटी छोटी सी कतरन पड़ी है जो बिल्कुल बेकार है, ऐसे किसी काम की नहीं है देखने में, लेकिन इससे बहुत अच्छा बनाऊँगी मैं आज जो है मैट। डोर मैट भी बना सकते हैं या फिर वैसे भी आप इसको साइड बेड के साइड में बिछाने के लिए भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं इस कतरन को जोड़ने के बाद ये देखिए मैंने यहाँ पे एक पैंट थी मेरे पास, स्कूल की पैंट थी ये, तो ये वाइट कलर की थी। तो ये देखिए इसमें दाग वगैरह कुछ लग गए थे, तो ये जो थोड़ी ख़राब सी लग रही है देखने में। तो मैंने इसके नीचे के पार्ट लिया हुआ है पैंट का और इसको जो है एक साइज़ में जो है कट कर लिया था अच्छे से। और देखिए कट करने के बाद मैंने ये दोनों टांगों की जो है ये लेग्स की जो है वो ली थी मैंने पार्ट इस पैंट के, तो इनको दोनों को अच्छे से जोड़ लूँगी। और उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे ना एक छोटे छोटे से इस तरह से ये कतरन कट कर लिया है। तो आप चाहें तो आप डायरेक्ट कतरन को भी सिल सकते हैं, पर मेरे पास ना उसके जैसे पतले पतले कपड़े थे तो मैंने इसको थिकनेस को बढ़ाने के लिए जो है ये कपड़े लिए हुए हैं। तो अभी मैं यहाँ पे दो दो पीस करके या तीन तीन पीस करके जितनी आपका मोटा पतला कपड़ा हो उस हिसाब से इसमें जो है कतरन आप जोड़ सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। और अगर आपके पास इसको अस्तर नीचे का अच्छा खासा मोटा है तो आप इसमें जो है डायरेक्ट कतरन को सिलने के बाद जो है इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने कुछ इस तरह से जो है इसमें एक 1 बाई 1 करके ऐसे, कोई मेजरमेंट नहीं है इसका, कुछ नहीं है, बस ऐसे ही कुछ भी उठाया, जैसे चाहे बड़ा हो छोटा हो लंबा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप इसी को बस इसी तरह से जो है आप जोड़ करके इसमें जो है आराम से जो है अच्छा सा इसमें बना सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से जो है मैंने पूरा इसको अच्छे से जोड़ दिया है।
देखिए रंग बिरंगा जो है इसमें अच्छा सा बन जाएगा जुड़ने के बाद। तो इसी तरह से जो है सिल करके अच्छे से पूरा तैयार कर लेना है छोटे छोटे पीसेस में, और बहुत ही अच्छा जो है बहुत सुंदर जो है बनता है बनने के बाद। तो आप देख लीजिए यहीं पे। तो इसको जो है मैं अच्छे से सिल लूँगी पहले। तो ये देखिए मेरा सिल गया है अच्छे से, और इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा था ना इसको मैंने अच्छे से चारों तरफ से जो है कट कर लिया है और मतलब एक जैसा कर लिया है जो फालतू कपड़ा था। और ये देखिए मेरा कुछ इस तरह से जो है बन करके तैयार हो गया है। तो इसमें जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देना है। कोई मेजरमेंट तो था नहीं हमारा, इसलिए थोड़ा एक्स्ट्रा तो बचेगा ही बचेगा वो। तो ये देखिए, और इसी तरह से मैंने जो है कुछ काफ़ी सारे पीसेस जो है सिल करके रख लिए हैं। तो आप अपने मैट के हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं। देखिए इन दोनों को भी मैंने आपस में जो है यहाँ पे जोड़ लिया है। और देखिए मैंने ये सारे के सारे जो है पीस ऐसे बना लिए हैं छोटे छोटे कतरन से। तो कितने प्यारे लग रहे हैं रंग बिरंगे। तो देखिए मैं अब इनको इस पर जो है सेट करके दिखाऊंगी आपको। तो इसको सेट करने के बाद पता चल जाएगा हमें कि हमें कितने कपड़े इस पर जो है लगाने के लिए चाहिए टुकड़े। तो मेरे जो है 4 ऐसे आ रहे थे लंबाई में, और चौड़ाई में जो है इसमें 3-3 का ऐसे जो आ रहा था, तो 4-4 का जो है आ रहा था। तो मैंने इस तरह से जो है रख लिया था सब पे और इसको मेजर करके देख लिया था। तो उसी हिसाब से मैंने अपने पीसेस जो है इसमें सिले थे। तो मेरे काफ़ी सारे जो है मैंने 12 पीसेस इसके बनाए थे। तो ये मैंने ऐसे ही डोर मैट बनाया था, तो ये उसके हिसाब से उतनी लंबाई चौड़ाई थी उसकी, कोई मेज़र नहीं था इसका। देखिए इस तरह से जो है मैंने इसका डिज़ाइन बना लिया है और अब मैं इसको जो है जोड़ूंगी। तो ये देखिए इसका डिज़ाइन मैंने एक ऐसा लंबाई में और एक ऐसे चौड़ाई में करके इसकी जो पतली पतली जो पट्टियां हैं वो उसको इस तरह से रखा है। देखिए, और जो नीचे वाला हिस्सा है उसको सीधा और ऊपर वाले को उल्टा करके इसमें सिलाई लगा लूँगी, फिर इस तरह से पलटती जाऊँगी। देखिए सारा इसको जो है चारों पीसों को मैं कपड़े पे ही डायरेक्ट जो है सिलूँगी, ताकि इसमें जो कपड़े में भी अच्छे से सिल जाए और इसमें जो है मजबूती बन जाए अच्छी से। तो देखिए पहले मैंने जो है इनको अच्छे से कपड़ों को तीनों को सिल लिया था और तीनों को सिलने के बाद देखिए अब इसकी जो चार मतलब पट्टियाँ हुई हैं चार चार की, तो इसको मैं एक को सीधा रखूँगी और एक को उल्टा रखूँगी और फिर इस पर जो है सिलाई लगा लूँगी अच्छे से। देखिए ऐसे, तो इससे जो है मजबूती हो जाएगी इसकी सिलने के बाद इसमें। तो देखिए तो मेरी ये चार चार की 3 पट्टियाँ बनी हैं, तो मैं इन तीनों को जो है अच्छे से सिल लूँगी इसके ऊपर। और जो एक्स्ट्रा पार्ट था देखिए मैंने उसको कट कर दिया है और अभी जो है इसके लिए पट्टियाँ काटूँगी चारों तरफ लगाने के लिए। तो चलिए फिर पट्टियाँ काटते हैं। तो ये देखिए पट्टियाँ मैंने काट ली हैं यहाँ पे। तो ये पट्टियाँ भी जो है मैंने एक्स्ट्रा रखी हैं, एक्स्ट्रा इसलिए रखी हूँ कि इसके कोने बनाने में थोड़ी हेल्प मिलेगी। तो देखिए मैंने दो साइड की जो कोने इसके जो है पट्टियाँ हैं वो नॉर्मली सिली थी और इसके जो अगल बगल की थी तो देखिए मैंने इसमें एक्स्ट्रा पट्टी रखी है। और इसको इस तरह से सिलने के बाद ऐसे मोड़ देंगे और इस फिर इसके बाद इस तरह से जो है इसको मोड़ देंगे, तो इससे जो है हमारी पट्टियों की जो फिनिशिंग है वो अच्छे से आ जाएगी। तो देखिए इस तरह से सिलते हैं। तो दोनों तरफ की जो पट्टियां हैं वो इसी तरह से मैं जोड़ूंगी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा निकाल करके।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे जो है अच्छे से इसकी पट्टियों को जोड़ लिया है और इसका फाइनल लुक इस तरह से आ रहा है निकल करके। तो ये देखिए कितना प्यारा जो है लग रहा है। तो इस तरह से आप कोई भी बड़ा मैट भी बना सकते हैं या फिर इस तरह से चादर वगैरह भी बना सकते हैं या फिर इस तरह से कोई पतली सी रजाई वगैरह भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर ज़रा भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।